हाय फ्रेंड्स, मैं आज फोर टाइप्स के mithai के रेसिपी लेके आई हूँ। हर एक mithai का टेस्ट एक से बढ़कर एक है। कोई भी त्यौहार हो, आप फटाफट इन सारे mithai को बनाकर रेडी कर लोगे सिर्फ कुछ ही मिनटों में। तो आइए फ्रेंड, देर ना करते हुए रेसिपी देख लेते हैं। कढ़ाई के अंदर दो टेबलस्पून घी डालने के बाद घी को अच्छे से गर्म होने देंगे। घी गर्म हो चुके हैं, अब ऐड कर देंगे हाफ कटोरी बारीक वाले suji. अगर आपके पास मोटे वाले suji है तो मिक्सी में थोड़ी देर चला लीजिए, वो एकदम बारीक वाले suji बन जाएगा। गैस के फ्लेम को मीडियम पर रखते हुए बराबर suji को चलाते हुए तब तक भुनेंगे जब तक suji का कलर हल्का गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। मीडियम फ्लेम पर suji को भुनते हुए पाँच से छः मिनट हो चुके हैं। suji का कलर देखिए हल्का गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं और suji के अंदर से बढ़िया खुशबू आ रहे हैं। अब ऐड कर देंगे जिस कटोरी के नाप से हाफ कटोरी suji लिए थे, सेम कटोरी के नाप से दो कटोरी दूध। दूध डालने के बाद suji के अंदर देखिए ढेर सारे लम्स आ गए हैं। जैसे जैसे हम मिक्स करते जाएंगे और suji सॉफ्ट होता जाएगा, सारे लम्स जो है वो ख़त्म हो जाएगा। थोड़ी देर मिक्स करने के बाद सारे लम्स देखिए ख़त्म हो चुके हैं और suji के मिक्सर देखिए पहले से कितना गाढ़ा हो चुके हैं। अब ऐड कर देंगे मिल्क पाउडर। मैंने यहाँ पे दस रुपया के दो पैकेट मिल्क पाउडर लिए हैं। आप कोई भी ब्रांड के मिल्क पाउडर ऐड कर सकते हैं। मिल्क पाउडर डालने के बाद तुरंत मिल्क पाउडर को suji के मिक्सर के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिल्क पाउडर जो है mithai के अंदर एक इंस्टेंट खोया वाला टेस्ट दे देगा। इससे mithai का जो टेस्ट है बहुत ही बढ़िया आते हैं। मिल्क पाउडर अच्छे से मिक्स्ड हो चुके हैं। अब ऐड कर देंगे जिस कटोरी के नाप से हाफ कटोरी suji लिए थे, सेम कटोरी के नाप से हाफ कटोरी चीनी। अब गैस के फ्लेम को मीडियम टू हाई के बीच में रखते हुए मिक्सर के साथ चीनी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। चीनी जैसे जैसे मेल्ट होते जा रहे हैं, मिक्सर देखिए वैसे वैसे पतला हो रहे हैं। थोड़ी देर मिक्स करने के बाद मिक्सर जो है एक डो के फॉर्म में आ जाएगा। थोड़ी देर मिक्स करने के बाद suji के मिक्सर जो है देखिए एक डो के फॉर्म में आ गए हैं। अब गैस के फ्लेम को एकदम स्लो कर देंगे।
दो चुटकी के जितना इलायची पाउडर और एक टेबलस्पून घी डालने के बाद डो के साथ इलायची पाउडर और घी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। घी डालने से डो जो है एकदम अच्छे से सेट हो जाते हैं। कढ़ाई के साइड में जो suji के मिक्सर लगे हुए हैं उसको भी छुड़ाते हुए डो के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। डो एकदम रेडी हो चुके हैं। अब डो को कढ़ाई से बाहर निकालने के बाद थोड़ी देर के लिए डो को ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। सेम कढ़ाई के अंदर ऐड कर देंगे एक छोटे साइज के ग्रेट किया हुआ नारियल। हाफ कटोरी चीनी डालने के बाद गैस के फ्लेम को एकदम हाई पर रख लिए हैं। अब नारियल के साथ चीनी को मिक्स करते हुए पकाएंगे दो से तीन मिनट के लिए। नारियल को हाई फ्लेम पर पकाते हुए तीन मिनट हो चुके हैं। अब गैस के फ्लेम को एकदम स्लो कर दिए हैं मैंने। अब ऐड कर देंगे दो चुटकी के जितना इलायची पाउडर और तीन से चार ड्रॉप के जितना येलो फूड कलर। मैंने यहाँ पे येलो फूड कलर ऐड किए हैं। आप अपने पसंद के हिसाब से कोई भी फूड कलर ऐड कर सकते हैं। नारियल मिक्सर के साथ कलर को मिक्स करते हुए स्लो फ्लेम पर पकाएंगे पाँच से छः मिनट के लिए। स्लो फ्लेम पर मिक्सर को पकाते हुए पाँच से छः मिनट हो चुके हैं। अब थोड़ा सा मिक्सर हाथों में लेके चेक कर लेते हैं लड्डू बन रहे हैं कि नहीं। मिक्सर जो है देखिए लड्डू के शेप ले लिए हैं, इसका मतलब मिक्सर एकदम रेडी हो चुके हैं। अब गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे। गैस के फ्लेम को बंद कर दिए हैं मैंने। अब सारे नारियल मिक्सर को उठाकर रख लेंगे एक प्लेट के अंदर। suji के मिक्सर जो है वो हल्का ठंडा हो चुके हैं। हाथों में थोड़ा सा घी लगा लिए हैं मैंने। अब suji के मिक्सर को अच्छे से मसलते हुए एक सॉफ्ट डो बना लेंगे। suji मिक्सर को मसलते हुए दो से तीन मिनट हो चुके हैं। अब मिक्सर में से थोड़ा सा मिक्सर हाथों में लेके बॉल के शेप दे देंगे। एक पीस suji बॉल रेडी हो चुके हैं। इस तरीके से सारे suji बॉल को रेडी कर लेंगे। सारे suji बॉल को शेप दे दिए हैं मैंने। अब इस थाली को हम रख देते हैं साइड में। नारियल मिक्सर में से थोड़ा सा मिक्सर हाथों में लेके गोल बॉल के शेप दे देंगे। नारियल बॉल जो है वो suji बॉल से थोड़ा सा छोटे साइज के होनी चाहिए। suji के बॉल जो है वो ग्यारह पीस हुए हैं, इसलिए नारियल बॉल भी हम ग्यारह पीस बनाएंगे।
ग्यारह पीस suji बॉल के लिए ग्यारह पीस नारियल के बॉल बना लिए हैं मैंने। देखिए suji बॉल से थोड़ा सा छोटे साइज़ के नारियल बॉल बनाए हैं मैंने। suji बॉल को दोनों हाथों से प्रेस करते हुए चपटा बनाने के बाद बीच में एक होल जैसा बनाएँगे। इस होल के अंदर ऐड कर देंगे नारियल बॉल। उसके बाद मिक्सर को अच्छे से लॉक कर देंगे। suji मिक्सर के साइड में जो हल्का हल्का क्रैक दिख रहे हैं, उसको हम हाथों से इस तरीके से प्रेस करते हुए बराबर कर देंगे। एक पीस मिठाई रेडी हो गए हैं। बाहर से एकदम सॉफ्ट और अंदर से एकदम जूसी मिठाई बनके रेडी हुआ है। इस तरीके से सारे मिठाई को शेप दे देंगे। और एक पीस मिठाई बना के दिखा देती हूँ। दूसरे मिठाई भी एकदम रेडी हो चुके हैं। इस तरीके से सारे मिठाई को शेप दे देंगे। सारे मिठाई को शेप दे दिए हैं मैंने। ऊपर से डाल देंगे थोड़ा सा सिल्वर डेजेस। आप कोई भी कटी हुई ड्राई फ्रूट से मिठाई को सजा सकते हैं। poha malai laddu बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक कटोरी पतले वाले पोहा लिए हैं। आप चाहें तो मोटे वाले पोहा से भी इस मिठाई को बना सकते हैं। एक कॉटन कपड़ा ले लिए हैं। कपड़े के ऊपर थोड़ा सा पानी छिटक के कपड़े को हल्का गीला कर लेंगे। अब इस गीले कपड़े के ऊपर सारे पोहा को डालने के बाद गीले कपड़ों से पोहा को इस तरीके से धीरे धीरे पोंछ लेंगे, जिससे कि पोहा जो है वो अच्छे से साफ हो जाए। पोहा जो है एकदम बढ़िया तरीके से साफ हो चुके हैं और पोहा के अंदर के जो मैल थे वो सारे मैल कपड़े के अंदर आ गए हैं। अब सारे पोहा को हम उठाकर रख लेंगे कटोरी के अंदर। एक मिक्सर जार के अंदर सारे पोहा को हम डाल देंगे। पोहा को पीस के एक दरदरा सा पाउडर बना लेंगे। देखिए पोहा को पीस के एक दरदरा सा पाउडर बना लिए हैं मैंने। मार्केट में मिलने वाले जो मोटे वाले suji आते हैं, बस उसी तरीके का दरदरा सा पाउडर बना लिए हैं मैंने। कढ़ाई के अंदर ऐड कर देंगे डेढ़ टेबल स्पून के जितना घी। घी को अच्छे से गर्म होने देंगे। घी गर्म हो चुके हैं। अब कढ़ाई के अंदर सारे पिसी हुई पोहा को डाल देंगे।
गैस के फ्लेम को एकदम स्लो पर रखते हुए पोहा को चार से पाँच मिनट के लिए भुनेंगे, जिससे कि पोहा के अंदर के जो कच्चेपन है वो निकल जाए। स्लो फ्लेम पर पोहा को भूनते हुए चार से पाँच मिनट हो चुके हैं। पोहा का कलर चेंज हमें नहीं करना है। पोहा बढ़िया तरीके से भून चुके हैं। अब ऐड कर देंगे पहले से गरम करके ठंडा किया हुआ एक ग्लास दूध। गैस के फ्लेम को स्लो पर रखते हुए दूध के साथ पोहा को मिक्स करते हुए पकाएंगे दो मिनट के लिए। पोहा को पकाते हुए दो मिनट हो चुके हैं। अब ऐड कर देंगे एक कटोरी घर का बना हुआ फ्रेश मलाई। अगर आपके पास मलाई ना हो तो आप मलाई के बदले में एक कटोरी मिल्क पाउडर ऐड करके भी इस mithai को आप बना सकते हैं। मिक्सर के साथ मलाई को मिक्स करते हुए पकाएंगे दो से तीन मिनट के लिए। मिक्सर को पकाते हुए दो से तीन मिनट हो चुके हैं। अब ऐड कर देंगे चीनी। एक कटोरी पोहा के लिए एक कटोरी चीनी लिए हैं मैंने। जितना आप पोहा ले रहे हैं उतना ही आपको चीनी भी लेना है। मिक्सर के साथ चीनी को मिक्स करते हुए तब तक पकाएंगे जब तक चीनी पूरी तरीके से मेल्ट ना हो जाए। चीनी मेल्ट होने के बाद मिक्सर देखिए एकदम पतला हो चुके हैं। अब गैस के फ्लेम को मीडियम पर रखते हुए मिक्सर को पकाएंगे तीन से चार मिनट के लिए। तीन से चार मिनट पकाने के बाद मिक्सर के अंदर से छींटे जो है वो बाहर आ रहे हैं। अब गैस के फ्लेम को एकदम स्लो पर रखते हुए मिक्सर को तब तक पकाएंगे जब तक मिक्सर गाढ़ा ना हो जाए। थोड़ी देर मिक्स करने के बाद मिक्सर देखिए गाढ़ा हो चुके हैं। अब ऐड कर देंगे तीन पीस इलायची का पाउडर। मिक्सर के साथ इलायची पाउडर को मिक्स करते हुए पकाएंगे एक मिनट के लिए, जिससे कि मिक्सर जो है और थोड़ा सा थिक हो जाए। एक मिनट पकाने के बाद मिक्सर देखिए और थोड़ा सा थिक हो चुके हैं। अब ऐड कर देंगे एक टेबलस्पून घी। इस टाइम घी डालने से मलाई लड्डू का जो टेस्ट है और भी बढ़िया आते हैं। और घी डालने के तुरंत ही देखिए मिक्सर जो है कढ़ाई छोड़ दिए हैं। अब गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे।
गैस के फ्लेम को बंद कर दिए हैं मैंने। अब मिक्सर को पूरी तरीके से ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। मिक्सचर पूरी तरीके से ठंडा हो चुके हैं। अब सारे मिक्सर को निकाल के रख देंगे एक प्लेट के ऊपर। थोड़ा सा पोर्शन हाथों में लेके लड्डू के शेप दे देंगे। आप अपने पसंद के हिसाब से छोटे या बड़े किसी भी शेप में आप मलाई लड्डू को बना सकते हैं। मिठाई रैप करने का जो पेपर कप्स मिलते हैं, उस पेपर कप्स के अंदर मिठाई को रखने के बाद अच्छे से सेट कर देंगे। एक पीस मिठाई रेडी हो चुके हैं। इस तरीके से सारे मिठाई को रेडी कर लेंगे। सारे मिठाई को शेप दे दिए हैं मैंने। अब मिठाई के ऊपर से डाल देंगे ग्रेट किया हुआ पिस्ता। आप अपने पसंद के हिसाब से कोई भी ग्रेट किया हुआ ड्राई फ्रूट से मिठाई को सजा सकते हैं आप। मैंने यहाँ पर एक मीडियम साइज़ के नारियल के पीछे वाले हिस्से को निकालने के बाद छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिए हैं। अब सारे नारियल को हम डाल देंगे एक मिक्सर जार के अंदर। नारियल के अंदर ऐड कर देंगे मलाई वाले दूध। मैंने यहाँ पर हाफ ग्लास मलाई वाले दूध लिए हैं। अब सारे मलाई वाले दूध को हम ऐड कर देंगे मिक्सर जार के अंदर। नारियल और दूध का एक फाइन पेस्ट बना लेंगे। नारियल का एक फाइन पेस्ट बना लिए हैं मैंने। देखिए इस तरीके का फाइन पेस्ट होनी चाहिए। अब इस मिक्सर जार को हम रख देंगे साइड में। कढ़ाई के अंदर एक टेबलस्पून के जितना घी डालने के बाद घी को हल्का गर्म होने देंगे। घी हल्का गर्म हो चुके हैं। अब कढ़ाई के अंदर सारे दूध और नारियल के मिक्सर को हम ऐड कर देंगे। गैस के फ्लेम को मीडियम पर रखते हुए घी के साथ मिक्सर को मिक्स करते हुए हम पकाएंगे चार से पाँच मिनट के लिए। कंटिन्यू चलाते हुए मिक्स करेंगे, मिक्सर को बिल्कुल भी छोड़ना नहीं है। पाँच से छः मिनट पकाने के बाद मिक्सर देखिए हल्का थिक हो चुके हैं। अब ऐड कर देंगे सेवेंटी ग्राम चीनी। चीनी अपने टेस्ट के हिसाब से थोड़ा सा कम ज़्यादा कर सकते हैं आप।
मिक्सर के साथ चीनी को मिक्स करते हुए मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे दो से तीन मिनट के लिए। चीनी मेल्ट होने के बाद मिक्सर जो है देखिए कितना पतला हो चुके हैं। अब दो से तीन मिनट के लिए मिक्सर को हम मीडियम फ्लेम पर पका लेंगे। मिक्सर को पकाते हुए दो से तीन मिनट हो चुके हैं। अब ऐड कर देंगे हाफ कटोरी मिल्क पाउडर। आप कोई भी ब्रांड के मिल्क पाउडर ऐड कर सकते हैं। मिल्क पाउडर डालने से आइसक्रीम संदेश का जो टेस्ट है और भी बढ़िया आते हैं। मिक्सर के साथ मिल्क पाउडर को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। 20 से 25 सेकंड के लिए अच्छे से मिक्स करेंगे तो मिल्क पाउडर जो है मिक्सर के साथ अच्छे से मिक्स्ड हो जाएगा। मिक्सर के साथ मिल्क पाउडर अच्छे से मिक्स्ड हो चुके हैं। अब कंटिन्यू चलाते हुए पाँच से छः मिनट के लिए मिक्सर को पका लेंगे। मिक्सर को पकाते हुए पाँच से छः मिनट हो चुके हैं। अब ऐड कर देंगे तीन पीस इलायची का पाउडर। मिक्सर के साथ इलायची पाउडर को मिक्स करते हुए पकाएंगे दो मिनट के लिए। मिक्सर को पकाते हुए दो मिनट हो चुके हैं। मिक्सर देखिए पहले से थोड़ा सा थिक हो चुके हैं। इससे ज़्यादा मिक्सर को ना पकाए। मिक्सर इसी तरीके का एकदम सॉफ्ट और जूसी मिक्सर होनी चाहिए। गैस के फ्लेम को बंद कर दिए हैं मैंने। अब मिक्सर को थोड़ी देर के लिए ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। जब तक मिक्सर ठंडा हो रहे हैं तब तक आगे का काम भी रेडी कर लेते हैं। एक प्लास्टिक के बॉक्स लिए हैं मैंने। बॉक्स के अंदर थोड़ा सा घी डालने के बाद घी को बॉक्स के अंदर अच्छे से लगा लेंगे। नारियल मिक्सर हल्का ठंडा हो चुके हैं। अब सारे नारियल मिक्सर को हम ऐड कर देंगे बॉक्स के अंदर। स्पैचुला की मदद से नारियल मिक्सर को बॉक्स के अंदर अच्छे से सेट कर देंगे। स्पैचुला की मदद से नारियल मिक्सर को बराबर कर दिए हैं मैंने। अब इस बॉक्स के ढक्कन को बंद करने के बाद इस बॉक्स को हम डीप फ्रीजर के अंदर छोड़ देंगे तीन से चार घंटे के लिए। फ्रिज के अंदर नहीं रखना है, जिसमें हम आइस और आइसक्रीम जमाते हैं उधर ही इस बॉक्स को हम रख देंगे तीन से चार घंटे के लिए। चार घंटे के बाद डीप फ्रीजर से बॉक्स को बाहर निकाल लिए हैं मैंने। अब बॉक्स के ढक्कन को हटा देंगे। coconut Ice cream sandesh एकदम रेडी हो चुके हैं। अब एक चाकू की मदद से बॉक्स के साइड से हम आइसक्रीम संदेश को अलग कर लेंगे, जिससे कि आइसक्रीम संदेश जो है वो आसानी से बाहर निकल आए।
बॉक्स के ऊपर एक प्लेट को पलटने के बाद फिर से बॉक्स को हम इस तरीके से पलट देंगे। उसके बाद हल्का सा डैप करेंगे तो आइसक्रीम संदेश जो है वो आसानी से बाहर निकल आएगा। संदेश देखिए बाहर निकल आए हैं। अब एक चाकू के मदद से संदेश को हम बड़े-बड़े टुकड़ों में काट लेंगे। आप अपने पसंद के हिसाब से छोटे या बड़े कोई भी शेप में काट सकते हैं। संदेश के ऊपर से डाल देंगे छोटे-छोटे टुकड़ों में कटी हुई चेरी। आप अपने पसंद के हिसाब से कोई भी कटी हुई ड्राई फ्रूट से संदेश को सजा सकते हैं आप।
कढ़ाई के अंदर चार टेबलस्पून घी डालने के बाद घी को हल्का गर्म होने देंगे। जब घी हल्का गर्म हो जाए तब ऐड कर देंगे हाफ कटोरी बारीक वाली suji. गैस के फ्लेम को मीडियम पर रखते हुए suji को तब तक भुनेंगे जब तक suji का कलर हल्का ब्राउन कलर के ना हो जाए। suji का कलर देखिए हल्का ब्राउन हो चुके हैं और suji के अंदर से बढ़िया खुशबू भी आ रहे हैं। अब ऐड कर देंगे जिस कटोरी के नाप से हाफ कटोरी suji लिए थे, सेम कटोरी के नाप से दो कटोरी दूध। दूध के साथ suji को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। suji के अंदर कोई भी लम्स नहीं रहनी चाहिए। दूध के साथ suji अच्छे से मिक्स्ड हो चुके हैं। अब ऐड कर देंगे चीनी। जिस कटोरी के नाप से हाफ कटोरी suji लिए थे, सेम कटोरी के नाप से ऐड कर देंगे हाफ कटोरी चीनी। दूध और suji के साथ चीनी को मिक्स करते हुए तब तक पकाएंगे जब तक suji डो के शेप में ना आ जाए। थोड़ी देर मिक्स करने के बाद suji देखिए डो के शेप ले लिए हैं। अब ऐड कर देंगे दो से तीन चुटकी के जितना इलायची पाउडर और एक टेबलस्पून घी। इलायची पाउडर और घी को suji के साथ मिक्स करते हुए तब तक पकाएंगे जब तक डो कढ़ाई ना छोड़ दे। थोड़ी देर मिक्स करने के बाद डो देखिए कढ़ाई छोड़ दिए हैं। अब डो को कढ़ाई से बाहर निकालने के बाद डो को थोड़ी देर के लिए ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। एक छोटे साइज के nariyal को बिना पानी डाले मिक्सर जार के अंदर बारीक पीस लिए हैं। अब इस पिसी हुई nariyal को ऐड कर देंगे कढ़ाई के अंदर। ऐड कर देंगे हाफ कटोरी चीनी।
नारियल के साथ चीनी को मिक्स करते हुए हाई फ्लेम पर पकाएंगे दो मिनट के लिए। नारियल को पकाते हुए दो मिनट हो चुके हैं, चीनी पूरी तरीके से मेल्ट हो चुके हैं। अब ऐड कर देंगे थोड़ा सा येलो फूड कलर। आप कलर के बिना भी स्टफिंग को बना सकते हैं। कलर डालने से टेस्ट में कोई भी फ़र्क नहीं आएगा, सिर्फ स्टफिंग का कलर चेंज हो जाएगा। ऐड कर देंगे तीन चुटकी के जितना इलायची पाउडर। कलर और इलायची पाउडर को डालने के बाद गैस के फ्लेम को एकदम स्लो कर दिए हैं मैंने। अब स्लो फ्लेम पर स्टफिंग को पकाएंगे पाँच से छः मिनट के लिए। स्लो फ्लेम पर पाँच से छः मिनट पकाने के बाद स्टफिंग एकदम रेडी हो चुके हैं। अब गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे। गैस के फ्लेम को बंद कर दिए हैं मैंने। अब स्टफिंग को ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। हाथों में थोड़ा सा घी लगा लिए हैं मैंने। अब suji को दो से तीन मिनट के लिए मसलते हुए एक सॉफ्ट डो बना लेंगे। suji इस टाइम हल्का हल्का गर्म रहनी चाहिए। suji को मसलते हुए दो से तीन मिनट हो चुके हैं। suji का एक सॉफ्ट डो बन के एकदम रेडी हो चुके हैं। अब डो में से थोड़ा सा पोर्शन हाथों में लेके राउंड शेप देंगे। एक पीस suji बॉल रेडी हो चुके हैं। इस तरीके से सारे suji बॉल को रेडी कर लेंगे। नौ पीस suji बॉल रेडी हुआ है। सेम थाली के अंदर सारे नारियल के स्टफिंग को निकाल लेंगे। नारियल स्टफिंग में से थोड़ा सा पोर्शन हाथों में लेके छोटे साइज के बॉल के शेप दे देंगे। एक पीस रेडी हो चुके हैं। इस तरीके से सारे स्टफिंग को बॉल के शेप दे देंगे। नौ पीस suji बॉल के लिए नौ पीस नारियल के बॉल बना लिए हैं मैंने। अब थाली को साइड में रख देते हैं। एक पीस मोदक के मोल्ड ले लिए हैं। मोल्ड के अंदर अच्छे से घी लगा लेंगे। आप मोल्ड के बिना भी कैसे मोदक बना सकते हैं वो भी मैं दिखा दूंगी। बार बार घी लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है। एक बार घी लगाने से ही सारे मोदक जो है वो आराम से बन जाते हैं। मोल्ड को फोल्ड करने के बाद इस तरीके से टाइट पकड़ लेंगे। उसके बाद suji बॉल को डाल देंगे मोल्ड के अंदर। suji को मोल्ड के अंदर अच्छे से दबाते हुए सेट कर देंगे। उसके बाद बीच में एक होल बनाएंगे।
बीच में एक होल बना लिए हैं मैंने। अब इसके अंदर ऐड कर देंगे नारियल के बॉल। जितना स्टफिंग अंदर जाते हैं उतना हम डालेंगे और बचे हुए जो स्टफिंग है उसको हम हटा देंगे। स्टफिंग को अच्छे से सेट करने के बाद थोड़ा सा suji के मिक्सर ले लिए हैं। अब इस suji मिक्सर से अच्छे से लॉक कर देंगे, जिससे कि स्टफिंग जो है वो बाहर ना आ पाए। अब मोल्ड को खोल लेते हैं। देखिए एकदम परफेक्ट मोदक बन के रेडी हुआ है। बाहर से एकदम सॉफ्ट और अंदर से एकदम जूसी मोदक बन के रेडी हुआ है। अब मैं बिना मोल्ड के मोदक बना के भी दिखा देती हूँ। suji मिक्सर को हाथों से मसलते हुए चपटा बना लेंगे। अब इसके बीच में नारियल के स्टफिंग रखने के बाद अच्छे से लॉक कर देंगे और ऊपर के तरफ इस तरीके से प्रेस करते हुए एक नोक बनाएंगे। मोदक के साइड के तरफ बराबर करने के बाद ऊपर के तरफ एक नोक बना लिए हैं। देखिए बिना मोल्ड के भी कितना बढ़िया मोदक बन के रेडी हुआ है। अगर आप मोदक को मोल्ड वाले मोदक के शेप देना चाहते हैं तो एक टूथपिक से मोदक के चारों तरफ इस तरीके से डीप कट लगा लीजिए। देखिए बिना मोल्ड के भी कितना बढ़िया मोदक बन के रेडी हुआ है। आज मैं सारे मोदक को मोल्ड से बनाकर रेडी किए हैं। अगर आप इस तरीके से मोल्ड से मोदक बनाएंगे तो आपके हर एक मोदक जो है एकदम एक ही शेप के बनेगा। सारे मोदक को शेप दे दिए हैं मैंने। थोड़ा सा येलो फूड कलर लिए हैं। अब हर एक मोदक के साइड में थोड़ा-थोड़ा येलो फूड कलर लगा देंगे। आप चाहें तो कलर को बिल्कुल स्किप भी कर सकते हैं। कलर डालने से मोदक जो है दिखने में और भी बढ़िया लगते हैं। सारे मोदक के ऊपर कलर को लगा लिए हैं मैंने। कलर लगाने के बाद मोदक देखिए और भी बढ़िया लग रहे हैं दिखने में। अब एक पीस मोदक को काट के भी देख लेते हैं। मोदक के से बाहर सुंदर नहीं है, अंदर भी देखिए कितना बढ़िया लग रहे हैं दिखने में। बाहर से सॉफ्ट और अंदर से एकदम जूसी मोदक बन के रेडी हुआ है।